नमस्कार किसान साथियों, आज हमारे काउंटर में चार गेहूँ की वैरायटियाँ हैं। हमारे पहले नंबर में है जो कि श्री राम सुपर 303 यह गेहूँ की वैरायटी जो कि बहुत ही ज़्यादा चलने वाली गेहूँ की वैरायटी है किसान साथियों। अगली हमारी जो गेहूँ की वैरायटी है महको का गोल। महको का गोल यह एक इम्प्रूव वैरायटी है, कहा जाए तो रिसर्च वैरायटी। ये भी बहुत ही ज़्यादा चलने वाली और बहुत ही नामचार से चलने वाली गेहूँ की वैरायटी है किसान साथियों। तो ये बहुत ही ज़्यादा मांग बनी रहती है। अगला है हमारा टाटा कंपनी का, जो कि देश की कंपनी की गेहूँ की वैरायटी, तो टाटा धान्या आर एल एलेवन के नाम से है, आर आई एल एलेवन के नाम से। तो किसान साथियों, इस वैरायटी के बारे में भी हम बात करेंगे, इस वैरायटी की भी जानकारी देंगे। ये भी बहुत ही ज़्यादा चलने वाली गेहूं की वैरायटी। अगला है किसान साथियों नाथ का नौनाथ गेहूं की variety N H N W zero one के नाम से आता है। यह गेहूँ वैरायटी बहुत ही शानदार है, यह भी एक रिसर्च वैरायटी है किसान साथियों। तो यह यह चारों गेहूँ एक रिसर्च वैरायटियाँ हैं और जो कि एक से एक बढ़ के हैं यह चारों गेहूं की वैरायटियाँ। और इनके उत्पादन के बारे में बात करेंगे। उत्पादन के साथ साथ किसान साथियों इनके फसल की अवधि इम्पोर्टेंट है जो कि बहुत ही ज़्यादा। तो हम पहले नंबर पे श्री राम के बारे में बात करेंगे। तो किसान साथियों श्री राम का ओरिजिनल ही लें, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर टैग है, टैग में इसको आप अगर स्क्रैच करेंगे तो इसमें नंबर आएगा, तो इस नंबर में आप कोड बताएंगे तो वो बता देगा कि ओरिजिनल है कि लोकल है। तो किसान साथियों और इसका बहुत ही नकली मार्केट में आ चुका है। तो किसान साथियों सोच समझ के ही लें इस वैरायटी को। और इसके फसल की अवधि के बारे में जैसे बात करेंगे किसान साथियों तो 125 से 130 दिनों में यह पूरे तरीके से पककर तैयार हो जाता है यह वैरायटी। और किसान साथियों ये लोगो ज़रूर देखें लेने से पहले और इसको स्क्रैच ज़रूर कर लें। और किसान साथियों कॉल करके पूछ लें और कॉल कॉल करके या एसएमएस करके पूछ सकते हैं। तो किसान साथियों इसकी यह वैरायटी है बहुत ही ज़्यादा चलने वाली है, इस कारण इसकी डुप्लीकेट बहुत आ चुकी है मार्केट में। और सबसे इम्पॉर्टेंट है किसान साथियों यह D C M Shri Ram super का होगा। किसान साथियों महको का गोल, जो महको का गोल बहुत ही ज़्यादा चलने वाली वैरायटी है किसान साथियों। यह चलने के साथ साथ किसान साथियों यह वैरायटी का नकली बहुत ही ज़्यादा मार्केट में आ चुका है गोल गेहूं के नाम से। तो किसान साथियों इसको भी सोच समझ के लें और इसको पूरे तरीके से जांच करके ही लें। तो किसान साथियों यह वैरायटी भी बहुत ज़्यादा चलने वाली है, तो इस वैरायटी का आप प्रयोग कर सकते हैं। इसके फसल की अवधि के बारे में बात करें तो 120 से 125 दिनों में यह पूरे तरीके से, 125 से 130 दिन है, सॉरी किसान साथियों, 125 से 130 दिनों में यह पूरे तरीके से पककर तैयार हो जाता है। इसे कितने पानी की आवश्यकता होती है? तो किसान साथियों यह चारों वैरायटियों को चार पानी की आवश्यकता होती है। तो किसान साथियों महको का गोल बहुत ही ज़्यादा चलने वाली वैरायटी है, इसका भी प्रयोग किए हैं तो कमेंट करें। किसान साथियों टाटा का टाटा की गेहूं की वैरायटी के बारे में बात करेंगे, उससे पहले महको की और थोड़ी सी जानकारी ले लें। तो इसके दाने के बारे में बात करेंगे तो दाना इसका लंबा एवं मोटा होता है और चमकदार होता है किसान साथियों, दिखने में बहुत ही खूबसूरत होता है और इसके रोटी खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है किसान साथियों। तो यह वैरायटी का अगर आपने प्रयोग किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगली जो हमारी वैरायटी रहेगी वह टाटा कंपनी का है। जो तीसरे नंबर में हमारी वैरायटी है वो टाटा कंपनी का आर एल इलेवन के नाम पे है, आर आई एल इलेवन के नाम से टाटा कंपनी का टाटा धान्या। किसान साथियों, ये बहुत ही ज़्यादा चलने वाली वैरायटी है, मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा चलने वाली वैरायटी ये भी है। तो किसान साथियों, इस वैरायटी के बारे में हम बात करेंगे। यह टाटा रिलीज़ का है, वीट सीड्स है। तो किसान साथियों, इसके फसल की अवधि के बारे में बात करेंगे तो 110 से 115 दिनों में यह पूरे तरीके से पककर तैयार हो जाता है। यह पकने के साथ साथ किसान साथियों, इसके पौधे की ऊंचाई मध्यम होती है और किसान साथियों, इस वैरायटी को चार पानी की आवश्यकता होती है। इस वैरायटी के पौधे की ऊंचाई के बारे में बात करेंगे तो 90 से 100 सेंटीमीटर की इसके पौधे की ऊंचाई होती है और यह चार पानी में पककर तैयार हो जाता है किसान साथियों। और इस वैरायटी के आगे में जैसे बात करेंगे तो बीज दर बीज दर प्रति एकड़ 40 केजी के दर से लगता है नर्स ड्रिलिंग विधि से लगाने पर। और किसान साथियों, यह वैरायटी बहुत ही ज़्यादा चलने वाली है, बहुत ही शानदार वैरायटी है, टाटा कंपनी द्वारा बनाई गई वैरायटी है और यह कम फसल की अवधि है। इस वैरायटी का आप प्रयोग कर सकते हैं। और किसान साथियों, यह वैरायटी बहुत ही ज़्यादा चलने वाली के साथ साथ यह कम अवधि के होने के कारण आपको अगली फसल लेने में आसानी हो सकती है, जो कि बहुत ही इसके दाने के बारे में बात करेंगे तो इसका दाना लंबा एवं मोटा एवं चमकदार होता है किसान साथियों। चमकदार होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। किसान साथियों, हमारे चौथे नंबर में नाथ सीड्स की, जो कि नवनाथ गेहूं की वैरायटी के बारे में बात करेंगे। ये भी बहुत ही ज़्यादा चलने वाली गेहूं की वैरायटी है। तो किसान हर बीज खरा शक्ति भरा। तो किसान साथियों, ये नवनाथ आप देख सकते हैं, नवनाथ गेहूं की वैरायटी का नाम है किसान साथियों एन डब्ल्यू जीरो वन नौ। यह नाथ नाथ उन्नत गेहूं का बीज। तो किसान साथियों, इसकी फसल की अवधि के बारे में जानकारी लेंगे तो किसान साथियों, इसके 115 से 120 दिनों में यह पूरे तरीके से पककर तैयार हो जाता है। इसके बीज दर के बारे में बात करेंगे तो बीज दर प्रति एकड़ 30 से दर 35 से 40 केजी प्रति एकड़ के दर से लगता है किसान साथियों, ड्रिलिंग विधि से लगाने पर। और किसान साथियों, इस वैरायटी का पौधा मध्यम ऊंचाई का होता है। मध्यम ऊंचाई के होने के साथ साथ किसान साथियों, इस वैरायटी को कम पानी की आवश्यकता होती है। चार से पाँच पानी में यह पूरे तरीके से पककर तैयार हो जाता है। और इस वैरायटी के बालियों में दानों की संख्या अधिक होती है। बालियों में दानों की संख्या अधिक होने के साथ साथ इसके चमकदार एवं मोटे एवं लंबे दाने होते हैं। तो किसान साथियों, यह चारों वैरायटियों में पहले हम श्री राम के बारे में बात कर ले, उत्पादन के बारे में, तो इसका उत्पादन प्रति हेक्टेयर के हिसाब से देखा गया पचहत्तर से अस्सी क्विंटल के बीच में प्रति हेक्टेयर उत्पादन पाया गया है। अगला जो हमारा है गोल महको का किसान साथियों, इसका प्रति हेक्टेयर उत्पादन पाया गया है। महको गोल का उत्पादन पाया गया है किसान साथियों प्रति हेक्टेयर पचहत्तर से अस्सी क्विंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से। और यहीं पर टाटा का पाया गया है किसान साथियों उत्पादन प्रति हेक्टेयर सत्तर से पचहत्तर क्विंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से। वहीं पर नाथ कंपनी का पाया गया है पचहत्तर से अस्सी क्विंटल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से। तो उत्पादन के मामले में यह चारों वैरायटियाँ बहुत ही शानदार हैं। इनकी फसल की अवधि अलग अलग है और इन।